मैं जिने बुला रहा हूँ उन्हें देखिए बाकी कभियों के तो आप सुनते हैं लेकिन मैं एक ऐसे नाम को बुला रहा हूँ जिने मैं सुनना बहुत पसंद करता हूँ वो जब भी फैरिष्ट में होते हैं तो भई में शर्जा में अमेरिका में और मेरे को लिस्ट दी जाती है कि यह यह शायर है इनको संचालन करके पढ़वाना है तो मैं एक शायर का इंज़ार करता हूं कि वो जब पढ़ेंगे तो मज़ा आएगा जूमेंगे उनके सुरों मे उनके कलाम में बहुत सादा तबियत के आदमी है लेकिन बड़े बहुत ही शायर उनकी गुनबुनाहाट जवान बच्चों के साथ बहुत वक्त तक जाने वाली है तो मैं जिनको बुला रहा हूं उन्हें जरा अच्छे से सुनिए बताईए जिगर कर शेहर है अजम शातरी दोग हैं आप कुमार विश्वास जी का बहुत बहुत शुक्रिया मैं चार लाइने कुमार साथ की नजर कर रहा हूं इसलिए इन्हें सुनाना चाहता हूं इनाथ यह चार लाइने मेरी सुना जी बहाए नाए और थोड़ा सा शायरी जो होती है ना वह बड़ी नाजुक सी होती है जैसे ताला फैरा हुआ पानी होता है उस पर कोई पत्थर मारते है जब कोई निकल के जाता है तो ऐसा लगता है जैसे किसी ने कंकर मारती है तो शायरी बहुत नाजुक है उसे बहुत समल के सुना जाता है मैं सुना रहा हूं सुने पहले दिवार इसमें तोड़ा लगा दो इको लगा दो भाई सुनिए गा ये उस्से मिलने की जुस्त जू भी है उस्से मिलने की जुस्त जू भी है और वो मेरे रूबरू भी है और वो मेरे रूबरू भी है अगर अच्छी लगे तो एक एक शक बजाये ताली कोई खामोच ना रहे और वो मेरे रूबरू भी है हमने सोचा था दिल जला डाले हमने सोचा था दिल जला डाले फिर ख्याला आया दिल में तू भी है हाँ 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 कल ही मुम्मत वगी साथ ने सुनाया वाँ हाँ उससे मिलने की जुस्त जूबी है और वो मेरे रूबरू भी है हमने सोचा था दिल जला डाले फिर ख्याला आया दिल में तू भी है फिर ख्याला दिल मज़ा आ गया लग रहा था कि आप लुक बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया बहुत अच्छा अब या और सुनें एक खजल सुना रहा हूं मॉनिटर बड़ा होई दोड़ा है सुनिए गा देखिए खजल क्या मज़ा देती दिल पे लगती है तो अच्छा लगता है सुनिए जी भाई नाया अब ना रोएंगे हम खुशी के लिए अब ना रोएंगे हम खुशी के लिए घम ही काफी है जिन्दगी के लिए अब ना रोएंगे हम खुशी के लिए अब ना रोएंगे हम खुशी के लिए जो हमें जखम दे के छोड़ गया जो हमें जखम दे के छोड़ गया हम तड़पते रहे उसी के लिए यार ये तो महबत करने वालों को मजमा है बजाईए तालिया जब लोगे हम तड़पते रहे उसी के लिए हम तर देखिए इस पर कोई खामोश नहीं रह पाएगा सुनिए अगर अच्छा लगे तो मैं सब की तालिया चाहूँगा जी बाहिनायत हम तड़पते रहे उसी के लिए जहर भी लग गया दवाबंकर हमने खाया था खुदकुशी के लिए हमने खाया था खुदकुशी के लिए जहर भी लग गया दवाबंकर हमने खाया था खुदकुशी के लिए हमने खाया था अब यह सुनें जी बाई आपको जैसे लगेगा कि बड़ी हल्की सी बात है लेकिन आसान कहना ज्यादा मुश्किल काम होता है शायरी में हमने खाया था खुदकुशी के लिए उम्र भर जिसका इंतजार किया उम्र भर जिसका इंतजार किया वो मिला भी तो दो घड़िया के लिए वो मिला भी तो दो घड़ी के लिए उम्र भर जिसका इंतजार किया वो मिला भी तो दो घड़ी के लिए उन्चरागों का एहतराम करो जल रहे हैं जो रोशनी के लिए जल रहे हैं जो रोशनी के लिए गम ही काफी है जिन्दगी के लिए जिसम जलता रहा तेरी ही लो में यार कुछ कविता पर आप लोग खामोश हो जाते हैं जब कोई अच्छा शेर आता है बहुत तो जरा सा खामोश हो जाते हैं तो ऐसा लगता है कि जैसे अच्छी शायरी या अच्छी कविता कुछ कमजोर पढ़ती चली जा रही है तो आप लोग उस पर भी दाद दिया कि रहा है जो अच्छा है अब सुनिएगा जिसम जलता रहा तेरी लाओ में उस गिरती रही नहीं के लिए वाओ में जलता रही नहीं के लिए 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 जलता रही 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 जलत